आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ है students, तो जो question आज हम आज यहाँ पर solve कर रहे है उस question मुझे क्या दे रखा है? एक figure दे रखा है जो कि एक velocity, time, graph मुझे यहाँ पर दे रखा है तो यह particle मुझे पास x axis के along move कर रहा है और t is equal to 0 पे यह particle मुझे पास present है x is equal to 3 meter पे तो question मुझे से पूछ रहा है at time t is equal to 2 second इसी position मुझे पास क्या होगी तो मुझे time t is equal to 2 second पे इसकी final position निकाल ली है तो अगर मैं बात करता हूँ displacement की तो displacement मेरे पास क्या होता है? displacement मेरे पास होता है velocity into time यहाँ मैं इसको कह सकता हूँ area under vt graph तो kinematics में graph की theory से हम जानते है कि area under vt graph जो होता है वो मुझे यहाँ पे देता है displacement का magnitude तो area under vt graph तो यहाँ पे बात करूँ यह मेरे पास vt graph मुझे provide किया गया है अगर मैं इसका slope देखूँ तो यहाँ पे मेरे पास difference है 8 units का और यह भी difference है 8 units का तो slope है यहाँ पे मेरे पास unity यानिकी 1 तो 1 का slope है यहाँ पे तो 2 seconds पे अगर मैं 2 seconds की बात करूँ तो यह भी 2 units से बढ़ना चाहिए तो 2 seconds पे यह speed उदाएगी मेरे पास 4 तो अगर मैं area under graph देखूँ तो यह trapezium जासा मुझे यहाँ पे बनता हो दिख रहा है तो अगर मैं इसको expand करके यहाँ पे ले आऊँ तो एक ऐसा trapezium मुझे दिख रहा है ठीक है यह trapezium मुझे दिख रहा है जहां पर यह origin था यह 2 था और यह 4 और यह तो ही 2 seconds तो अगर इसका मैं area निकालू trapezium का half times height height कितनी है 2 times sum of the parallel side यानि 2 plus 4 that is 6 तो यह हो गया मेरे पास 6 meter तो area मेरे पास आ चुक है 6 meter यानि displacement कितना हुआ है plus 6 meter तो मुझे निकालनी है final position तो final position माइनस initial position मेरे पास क्या होता है displacement तो यहां पर displacement कितना हो जाएगा x- final minus x initial मुझे given है 3 meter displacement कितना आया है 6 meter तो यहां से मेरे पास x- final आ गया 9 meter प्लस sign के साथ तो यहाँ पर मेरे पास final displacement की value मैं find कर चुका हूँ, यहाँ पास कितनी आ रही है? 9 meters, तो अगर मैं यहाँ पर option compare करता हूँ, तो यहाँ पर मेरे पास पहला ही option, यानि की option यह मेरे पास 9 meter मेरी value के साथ यहाँ पर match कर जाएगा और इस question का सही answer हो जाएगा Classics to 12 से लेके Need IIT जेही Means और Advanced के लेवल तक 10 मिलियन से जादा स्टुडेंट्स का भरोसा आज ही डाउनलोड करें डाउटने टाप या WhatsApp कीचे अपने डाउट्स 8444 चार्स उपर